तो इस बीच बड़ी खबर आ रही है, बड़ा खुलासा हुआ है। बालासोर ट्रेन हादसे पर बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। गलत सिग्नल की वजह से यह हादसा हुआ। तो ये बड़ी बात निकलकर सामने आ रही है। मेन लाइन से लूप लाइन पर गई Coromandel Express, खराब सिग्नल की वजह से गाड़ियों की जो पटरी थी वही बदल गई। संयुक्त तो जांच कमेटी की रिपोर्ट से यह बहुत बड़ा खुलासा। तो लगातार जांच चल रही है और इस जांच में बहुत बड़ी बात निकलकर सामने आई है। बहुत बड़ा खुलासा हुआ है कि दरअसल जो सिग्नल मिल, मिल रही थी वही गलत थी। सूत्रों के हवाले से ये बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है। मेन लाइन से लूप लाइन पर गई थी ये ट्रेन, खराब सिग्नल मिल रही थी जिसकी वजह से पटरियां ही बदल गई। संयुक्त तो जांच कमेटी की रिपोर्ट से यह बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। हालांकि सूत्रों के हवाले से निकलकर ये बड़ी जानकारी आ रही है। तो इस पूरे हादसे पर इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, बड़ा अपडेट हम आपको बता रहे हैं। बहुत बड़ा खुलासा हुआ है बालासोर ट्रेन हादसे पर। गलत सिग्नल की वजह से ये ट्रेनें आपस में टकरा गई, जिसकी वजह से 250 से ज्यादा जाने गई हैं। अभी भी तकरीबन हजार यात्री इलाजरत हैं अस्पताल में। खराब सिग्नल वजह की वजह से यह हादसा होने की बात निकलकर सामने आ रही है। सूत्रों के हवाले से यह बड़ी जानकारी। बालासोर ट्रेन हादसे पर यह बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। इस बीच अभी थोड़ी देर पहले पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा कि इस ट्रेन में एंटी कोलिजन डिवाइस ही नहीं था। अगर ये डिवाइस होता तो ऑटोमेटिक ब्रेक लग जाता, जिसकी वजह से शायद ये जिंदगियां नहीं जाती, इतने लोगों की जान नहीं जाती, ये भयानक, ये भीषण, ये भयावह हादसा नहीं हुआ होता। तो सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर, खराब सिग्नल की वजह से यह हादसा हुआ है। मेन लाइन से लूप लाइन पर Coromandel Express चली गई और खराब सिग्नल की वजह से गाड़ियों की पटरियां ही बदल गई। तो ओडिशा बालासोर हादसे से जुड़ी हुई इस वक्त की बड़ी खबर, सूत्रों के हवाले से बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है कि खराब सिग्नल की वजह से ये भयावह हादसा हुआ है। इस सदी का सबसे भयानक हादसा, जिसकी वजह से अब तक 261 लोगों की जान जा चुकी है और आशंका जाहिर की जा रही है कि मौत का यह आंकड़ा बढ़ सकता है। तो अलग-अलग रिएक्शन में निकलकर सामने आ रहे हैं। इस बीच जो खबर आई है वो अपने आप में चौंकाने वाली है।
शायद इतना भयंकर, इतना दर्दनाक हादसा बहुत लंबे समय से कभी नहीं सुनने को हुआ।
और इसके लिए हम सभी अपनी संवेदना जो मृतकों के परिजन हैं उनको संवेदना पेश करते हैं और दूसरों के लिए उनकी जल्दी वो ठीक हो जाएं उनके लिए कामना करते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि सरकार को एकदम इसके लिए जितना मुआवजा दिया है, मुआवजा शायद उससे ज़्यादा दे देना चाहिए। आज के दिन तो अगर आप मोटर एक्सीडेंट क्लेम ट्रिब्यूनल्स का भी देखें, वहाँ भी एक्सीडेंट के केसेस में, डेथ केसेस में कहीं ज़्यादा मुआवजा मिल जाता है।
लेकिन इस दुर्घटना ने सबको हिला करके रख दिया है। सबसे पहले तो मैं उन मृत जो हुए हैं उनके प्रति अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ। उनके परिवार को उनके दुख को सहने की शक्ति भगवान दें, इसके लिए प्रार्थना करता हूँ। और इसकी गंभीरता से जांच सरकार तो निश्चित रूप से कराएगी, क्योंकि रेल मंत्री भी डायनामिक हैं, इस नाते मुझे लगता है कि वो इस पर ज़रूर ध्यान दे करके ये करेंगे। भविष्य में इस प्रकार की दुर्घटना न हो, इसके लिए भी प्रयत्न करना चाहिए।
उड़ीसा में जो रेलवे का एक्सीडेंट हुआ है उसमें जिन लोगों का दुर्दैवी मृत्यु हुआ है उनके परिवारों के साथ हमारी संवेदनाएं हैं। हम मृतकों को श्रद्धांजलि देते हैं और ईश्वर से प्रार्थना भी करते हैं कि उनके परिवार को ये दुख सहन करने की शक्ति ईश्वर दे। जो लोग अभी भी जख्मी हैं उन्हें स्वास्थ्य लाभ हो, इस प्रकार की भी हम लोग कामना करते हैं।
ताजा अपडेट्स के लिए सीधे रुख कर लेते हैं अपने सहयोगी ऋषिकेश का। ऋषिकेश, जो सूत्रों के हवाले से जानकारी निकल करके सामने आ रही है वो चौंकाने वाली है कि सिग्नल ही खराब मिल रहे थे, जिसकी वजह से पटरियां बदल गई और ये भयावह हादसा पेश आया है।
जी देखिए, बिल्कुल जो संयुक्त जांच कमेटी की रिपोर्ट, जो पहला जो प्रथम रिपोर्ट डाली गई है, जिसमें स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि ये जो हादसा है वो ख़राब सिग्नल की वजह से हुई। जो मेन लाइन का सिग्नल था वो ख़राब हो गया था और इस वजह से जो लूप लाइन का सिग्नल था उस पर गाड़ी Coromandel Express चली गई, जहां पहले ही मालगाड़ी ऑलरेडी लूप लाइन पर खड़ी थी जिसे शंट किया गया था और इन दोनों गाड़ियों को गुजारना था। देखिए News24 चूंकि हालांकि अभी रेल मंत्रालय में बैठकों का दौर जारी है और मेरे पास वो मैप है। देखिए कि बीच में दो दो पटरियां हैं, जो एक हावड़ा की तरफ से जा, एक हावड़ा की तरफ जा रही है और एक मद्रास की तरफ जा रही है। जो लूप लाइन है वो यहाँ पे खड़ा था, यहाँ पे रेलवे ट्रैक पे मालगाड़ी खड़ी थी, सिग्नल यहाँ से इस तरफ से जो आ रही थी वो सिग्नल यहाँ से ख़राब था और वो सीधा जो Coromandel Express है वो जिस जिस लूप लाइन पर मालगाड़ी खड़ी थी उससे जाकर टकरा गई है। और जो 24 डब्बे की जो गाड़ी थी उसमें 23 डब्बे पलट गए और बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गए थे। तो ये पहली रिपोर्ट है जो उच्च स्तरीय कमेटी गठित की गई और जिसने रिपोर्ट दी है। तकरीबन 25 ऐसे पॉइंट बनाए गए हैं जिसके आधार पर यह कहा गया है। तो जो बड़ा अपडेट है अपने दर्शकों के लिए कि पहला जो ख़राब सिग्नल था उसकी वजह से इतनी बड़ी चूक हुई है और ये बड़ा रेल हादसा हुआ।
जी, जो रिपोर्ट आपके हाथ में है ऋषिकेश, हमें बताइए, आपने कहा कि तकरीबन 20 से 25 पॉइंट्स है और इस रिपोर्ट को और भी और भी आप डिटेल में जरा समझाइए ताकि दर्शक भी जान पाए, समझ पाए।
देखिए, जो रिपोर्ट पहली डाली गई उसमें कहा गया कि जो सिग्नल था वो ख़राब सिग्नल था और जो मेन लाइन का सिग्नल था वो बिल्कुल ख़राब हो गया था और दूसरे लाइन का सिग्नल जो लूप लाइन का था सिग्नल उस पर ऑन हो गए और तेज़ गति से तकरीबन 100-105 की गति से Coromandel Express उसी लूप पटरियों पर गुजर गई जहां पर पहले ही मालगाड़ी खड़ी थी और एक बड़ा हादसा हो गया। पहली बात ये कही जा रही है। दूसरा जो अपडेट है उस रिपोर्ट में कहा गया है कि चूंकि कवच का सिस्टम उस पूरे रेलवे ट्रैक पर नहीं था, इस वजह से ये जो सेफ्टी का इशू था वो इसको लेकर के एक जो सबसे बड़ा चूक या खतरा था वो इसको लेकर ये पूरा नहीं किया गया। लेकिन जो सबसे बड़ा अपडेट, हालांकि अभी ये इनिशियल रिपोर्ट है, बहुत सारे जो 22 से 25 पॉइंट्स दर्शाए गए हैं उसमें अलग अलग डाटा दिया गया। उसमें दिया गया है कि कैसे जो 24 डब्बों वाला जो Coromandel Express था उसके 23 जो डब्बे थे बिल्कुल क्षतिग्रस्त हो गए, बहुत मुश्किल हुआ। दो से तीन ऐसे डब्बे थे जो एक दूसरे पर चढ़ गए हैं, वो अभी पहचान में नहीं आ रहे हैं कि कौन सी पटरी के नीचे है, कौन सी पटरी के ऊपर है। गति इतनी तेज़ थी कि जो पटरियां हैं वो ट्रैक में जो रेलवे के कोच है उसमें घुस गई है।
जी।
तो ये जो फिलहाल अपडेट है और बार बार जो अपने दर्शकों के लिए कि देखिए हावड़ा और मद्रास के बीच में जो आंकड़ा है वो तकरीबन 350 के आसपास है, जो अनऑफिशियल जो हमारे सूत्र जानकारी दे रहे हैं, जो रेल मंत्रालय के पास जानकारी जो वहाँ से अलग अलग अस्पतालों से चुन कर आ रहे हैं। तो देखिए कि मेरे हाथ में जो अभी भी बैठकों का दौर है, जो डायग्राम है, ये देखिए कि ये लूप लाइन पर यहाँ पे मालगाड़ी खड़ी थी, ये मद्रास की तरफ ये ट्रैक जा रही है और ये हावड़ा की तरफ ट्रैक जा रही है। जो सिग्नल था वो यहाँ, ये सिग्नल ख़राब था और ख़राब सिग्नल होने की वजह से यहाँ से पटरियों का ट्रैक बदल दिया और ये जो Coromandel Express है वो सीधा इस तरीके से इस वाले लूप लाइन वाले जहाँ पे पहले से मालगाड़ी खड़ी थी जिसे संट कर ये दोनों गाड़ियों को पास कराना था और यहाँ पे इससे वो टकरा गई, जिसके बाद इसके मलबे इन पटरियों पर बिछ गए। और उधर से जो दूसरी गाड़ी आ रही थी वो तकरीबन छः बजकर इक्यावन मिनट में पहला हादसा हुआ और दूसरी वाली गाड़ी जो तकरीबन सात बजकर पाँच मिनट या आठ मिनट के दरमियान आ रही थी, चूँकि मलबा यहाँ पड़ा था और जो तीसरी गाड़ी का इन्वॉल्वमेंट है वो इससे टकराकर वो पलट गई है। तो ये चार या पाँच, चार जो लेन का जो पटरी था उसके चारों तरफ जो डब्बे थे वो बिखर गए और एक बड़ा हादसा हुआ है, इतना बड़ा कि आप सोच नहीं सकते हैं।
हम्म हम्म।
बहुत सारे जो ऐसे बॉडी हैं जो पहचान में नहीं आ रहे हैं।
जी।
दो सौ इक्यासी का आंकड़ा वहाँ के डीजी बालासोर ने दिया है, लेकिन ये आंकड़ा जो अनऑफिशियल, जो अनाधिकारिक तौर पर जो सूत्र हमें जानकारी दे रहा है वो 350 के आसपास है जो बॉडी वहाँ मिल चुकी है।
जी।
फिलहाल अभी बैठकों का दौर जारी है, प्रधानमंत्री थोड़ी देर में वहाँ पहुँचने वाले हैं, अलग-अलग अस्पतालों का जायजा लेने।
ऋषिकेश, अब अभी आपने थोड़ी देर पहले ये कहा था कि जब Coromandel Express जा रही थी तो उससे पहले ही पटरी पर, ट्रैक पर मालगाड़ी मौजूद थी और खराब सिग्नल का भी जिक्र हो रहा है, तो क्या हमें हम इसे इस तरह से भी समझ सकते हैं कि आपस में कम्युनिकेट ही नहीं हो पाई कि कौन सी ट्रेन कहाँ पे है, जिसकी वजह से भी ये हादसा हुआ है?
देखिए बिल्कुल, अगर छः बजकर पचास मिनट पर, चूँकि ये जाहिर सी बात है कि जो मालगाड़ी लूप पर खड़ी थी वो पहले से खड़ी थी, तकरीबन पंद्रह से चौदह मिनट का वक्त रहा होगा, और इतनी तेज आवाज़ हुई जब Coromandel Express और मालगाड़ियों के जो टक्कर हुई जो उसमें, तो स्थानीय लोग, चूँकि बहुत छोटा भगना बाजार एक बहुत छोटा रेलवे स्टेशन है, और वहाँ से जो स्थानीय लोग हैं वो आकर यहाँ घुसे और तीन से चार सौ लोगों को वो पहले बाहर निकाले।
हम्म हम्म।
सवाल ये है कि दस मिनट का अंतराल था, स्टेशन मास्टर अगर उतना बड़ा हादसा हो गया तो आपने दूसरे स्टेशनों पर इसकी सूचना क्यों नहीं दी जहां से दूसरी गाड़ी आ रही थी, जो दूसरा आ, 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 बताया जा रहा है हावड़ा का, हावड़ा एक्सप्रेस जो आ रही थी, आ, तो आ, क्या वहाँ पे जो स्टाफ थे उनकी कमी थी? तो ऐसे बहुत सारे सवाल हैं। हालांकि ये जल्दीबाजी है, कमेटी के गठित हुए अभी तकरीबन आ, मुश्किल से चार या पाँच घंटे का वक्त हुआ, और जो पहली रिपोर्ट है जो मैं बार बार कर रहा हूँ, ये आखिरी रिपोर्ट नहीं अपने दर्शकों को जो बता रहा हूँ, जो सिग्नल ख़राब होने की बात है वो पहली रिपोर्ट में तकरीबन बाईस से तेईस ऐसे बिंदु हैं जिसकी रिपोर्ट में जिक्र है, जिसमें जो सबसे महत्वपूर्ण जिक्र है वो इसी का है कि ख़राब सिग्नल की वजह से पटरिया जो रेल है वो उसने अपना ट्रैक बदल लिया और इस वजह से इतना बड़ा हादसा हुआ। अगर इतनी तेज़ गति थी कि आप समझे कि अगर तीन सा तीन सौ का ये आंकड़ा है और अब तक का रेल का सबसे, इस सदी का कम से कम सबसे बड़ा आंकड़ा है। हालांकि जो बड़ी रेल दुर्घटना नाइनटीन एटी वन, उन्नीस सौ इक्यासी में हुई थी वो उसमें आंकड़ा तकरीबन छः सौ के आसपास था, लेकिन ये आंकड़ा भी एक बहुत बड़ा है और ये सदी का सबसे बड़ा रेल हादसा कहा जा रहा है।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इसीलिए तमाम लोगों के हाथ पांव फूले हुए हैं। बैठकों का दौर में अभी रेल भवन, रेल मंत्रालय मौजूद है, मौजूद हूँ और यहाँ अभी भी हाई लेवल मीटिंग चल रही है। वॉर रूम से एक एक चीज़ की निगहबानी रखी जा रही है।
बिल्कुल।
अब से थोड़ी देर पहले इसी तरीके से जो यहाँ के मेंबर ट्रैफिक और ऑपरेशन है उन्होंने प्रधानमंत्री को बाकायदा जानकारी दी, उन्हें एक प्रेजेंटेशन दिया और उसी की कॉपी News 24 आपको बता रहा है रेलवे ट्रैक के जरिए कि खराब सिग्नल होने की वजह से Coromandel Express ने अपने पटरी का ट्रैक बदला और ये हादसे का शिकार हो गई, जिसमें अब तक 300 से ज़्यादा की मौत की।
बिल्कुल। ये हादसा पेश आया। अच्छा ऋषिकेश, एक और बात आपसे यहाँ पर जानना चाहेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट है जो हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं। News 24 सबसे पहले ये आ, ये इनिशियल रिपोर्ट है, हालाँकि हम बार बार कह रहे हैं, ऋषिकेश बार बार कह रहे हैं। ऋषिकेश, एक और बात जानना चाहेंगे आपसे। आपसे थोड़ी देर पहले रेल मंत्री की मौजूदगी में पश्चिम बंगाल की सीएम ने कहा कि उस ट्रेन में एंटी कॉलिजन डिवाइस ही नहीं थी। क्या इस तरह की भी बात निकलकर सामने आ रही है?
देखिए, जिस ट्रैक पर और जिस रूट पर यह हादसा हुआ है, सिर्फ और सिर्फ एक तेलंगाना और साउथ के एक और स्टेट हैं जहां पे सुरक्षा कवच को जांच के तौर पर सही पाया गया और वो सुचारू रूप से काम कर रहे हैं। जो अपने दर्शकों के लिए और आपकी जानकारी के लिए बताऊं कि जो सुरक्षा कवच होता है वो सिर्फ ट्रेन में नहीं होता है, बल्कि ट्रेन के साथ पटरियों पर भी वो उसके अटैचमेंट होते हैं, अलग-अलग सिग्नलों पर जगह पर होते हैं और वो दोनों मिलकर काम करते हैं। तो उस रूट पर सुरक्षा कवच ऑपरेशनल था ही नहीं, उसमें बहुत सारे ऐसे सिस्टम थे जो लगे ही नहीं थे। अगर उसका सिग्नल खराब था तो आप समझिए कि सुरक्षा कवच तक की बात बेमानी है। और इसीलिए जो पहली रिपोर्ट है, जो संयुक्त कमेटी बनाई गई है जिसमें कई सारे लोग हैं, उस कमेटी में पहली जो प्रथम रिपोर्ट है, पहला दृष्टया ये पाया गया कि खराब सिग्नल की वजह से Coromandel Express ने अपना पटरियों का ट्रैक बदला, जिस पर पहले से लूप लाइन पर वो मालगाड़ी खड़ी थी और जहां उसकी टक्कर होती है, और इतनी भीषण टक्कर थी कि 24 डब्बे थे, उसमें से 23 डब्बे बिल्कुल बुरे तरीके से जिसके परखच्चे उड़ गए, जो इतनी तेज थी कि उसकी पटरियां उसके डब्बों में घुस गई है। तो ये एक बड़ा है, ये कोई मानवीय भूल नहीं है, बल्कि ये खराब सिग्नल की वजह से हादसा है और उसकी वजह से Coromandel Express ने अपना ट्रैक बदल लिया जहां पे पहले से मौजूद था लूप लाइन पर वो मालगाड़ी, और जिसकी वजह से हादसा हुआ। तो खराब सिग्नल एक बहुत बड़ा चूक बताया जा रहा है। दूसरे स्तर पर जो चूक है कि अगर घटना होती है तो उसके तुरंत विदिन कुछ सेकंड आपको सूचना करना पड़ता है। स्टेशन मास्टर आसपास के इलाकों में सूचना कर देते हैं कि यहाँ पे हादसा हो गया। तमाम रेड लाइट जो होते हैं, जो सिग्नल होते हैं, उसको लाल कर दिया जाता है कि कोई किसी भी तरह का परिचालन नहीं हो। लेकिन 10 मिनट के भीतर फिर उधर से हावड़ा एक्सप्रेस जो आ रही थी वो उसकी टक्कर हो जाती है, उसी ट्रैक के आसपास से गुजरती है और वो भी पलट जाती है। तो ये ये एक और इसमें तीन ट्रेन का ऐसा शायद बीते कई दशकों से हमने तो नहीं देखा कि इतने बड़े हादसों में तीन ट्रेन एक साथ टक्कर हो या तीन ट्रेन का इन्वॉल्वमेंट हो, या तो सीधे टक्कर होती है या पटरियों से उतर जाती है गाड़ियां और हादसे का शिकार हो जाती है। लेकिन ये तीन ट्रेन जिसमें इन्वॉल्व है, एक बड़ा हादसा है, 300 से ज़्यादा मौत की संभावना है। 261 भारतीय रेल मंत्रालय की तरफ से पुष्टि की जा रही है, वहाँ के स्थानीय उड़ीसा के प्रशासन की तरफ से 300 का फिगर दिया जा रहा है, लेकिन जो अनाधिकृत तौर से जो सूचना है वो 350 से ज़्यादा का है।